ओम शांति। आज 11 मार्च 2022 है और आज त्रिमूर्ति शिव बाबा अपने त्रिमूर्ति सेवा के कर्तव्यों को बताते हुए हम मास्टर त्रिमूर्ति आत्माओं को क्या Avyakt Ishare दे रहे हैं, आइए सुनते हैं और उसकी गहराई से अपने लिए चिंतन बिंदु को भी समझते हैं। जैसे बाप ईश्वरीय सेवा अर्थ व बच्चों को साथ ले जाने की सेवा अर्थ व सच्चे भक्तों को बहुत समय की भक्ति का फल देने अर्थ न्यारे और निराकार होते हुए साकार का आधार लेते हैं व अवतरित होते हैं। ऐसे ही ईश्वरीय सेवा अर्थ शरीर में आए, कार्य हुआ और न्यारे और प्यारे। बाप समान स्वयं को अवतरित आत्मा समझकर चलो। तो आज बाबा ने त्रिमूर्ति रूप से हमें अपनी तीन सेवाओं के बारे में बताया। एक तो हम कहते हैं परमात्मा को नवयुग निर्माता या नई सृष्टि की स्थापना करने वाले, तो ये है परमात्मा की ईश्वरीय सेवा जिसमें परमात्मा पूरी ही सृष्टि को नया बना रहे हैं, आत्माओं के साथ साथ प्रकृति को भी, उनका भी नवीनकरण कर रहे हैं। दूसरी सेवा है कि बाबा अपने बच्चों को वापस अपने घर ले जाने आए हैं, फिर से उनको वो परम शांति और वो परम आनंद की दुनिया में ले जाने के लिए आए हैं। तो तीसरा है कि जो बहुत समय से बाबा को पुकारती हुई भक्त आत्माएं हैं, तो भक्त वत्सल बन करके बाबा उन सबको उनकी भक्ति का फल देने आए हैं। भक्ति का फल कुछ आत्माओं को तो ज्ञान के रूप से मिल जाता है और वो ज्ञान के रूप से परमात्मा को ही पूरा का पूरा प्राप्त कर लेती हैं और उनके द्वारा मुक्ति और जीवन मुक्ति का वर्षा पाती हैं। तो अन्य आत्माएं जो ये ज्ञान को धारण नहीं कर पाती या परमात्मा को पहचानते हुए पूरी तरह से उनको प्राप्त नहीं कर पाती, वो भी मुक्ति पाती हैं। तो हम बच्चे भी मास्टर हैं, जो बाबा के कर्तव्य हैं हम उसके भी अधिकारी हैं, केवल वर्षे के अधिकारी नहीं, लेकिन वो रिस्पॉन्सिबिलिटी को भी शेयर करने वाले हैं। हम भी अपने आप को ईश्वरीय कार्य में सेवारत कहते हैं। तो यही तीन कर्तव्य हम आत्माओं के भी हैं।
पहला, इस पूरे दुनिया को नया बनाना। दूसरा, सबको, पूरे संगठन को साथ लेकर के चलना और जो हमारे भी भक्त हैं, हम जिनके इष्ट हैं, उनको भी उनकी भक्ति का फल बाबा से दिलाना। तो जब अपने कर्तव्य की स्मृति रहती है और उस कर्तव्य में हम कर्तव्यनिष्ठ होकर के कर्म करते हैं तो अन्य सभी बातों से हम उपराम हो जाते हैं, जिसको कि साधारण भाषा में कहा जाता है फोकस। तो हम जब अपने कर्तव्य और सेवा के लिए फोकस्ड होते हैं, अर्थात अपने को उस कर्म के लिए ही विशेष आए हुए अवतरित आत्मा समझते हैं, तो अन्य सभी बातों से हमारा ध्यान स्वतः ही हट जाता है और उपराम होना, इसी को आज बाबा ने कहा। तो यही है आज का चिंतन बिंदु कि मैं अपने आप को पूरे दिन में इन कर्तव्यों के लिए आई हुई अवतरित आत्मा समझूं। मेरा इस दुनिया से कुछ भी लेना देना नहीं, मैं हूँ ही अवतार। ओम शांति।